मेरा नाम है सर सुनील कुमार प्लीज़ आपकी संस्ता है प्लक टूवल पर जै बिल्बल तो नरुवाणा में लगातार तीन चार जैंसे कुछ महिला है आरी है जो कह रही है कि वहाँ पर सुमीत्रा नाम की महिला है और इस लेक्षिए है जिन्होंने उनके पैसे खाया है और प्रोड किया है तो क्या कुछ मामला है क्या पूरी संस्ता ही सामिल है या फिर वो के लिए नहीं सर देखो पहले एक बार यही माईल आई हैं जो पिछले कुछ दिनों से वहां नर्वाना में जुन से निकाल रहे हैं सर टोटल मैं आपको बताता हूं बात इसमें संस्ता में पहले पांच डिरیک्टर के पांच डिरेक्टर में दियाकिसन सुमीत्रा मैडम सुनील कुमार विरेंदर महरा और कवीता लोट फो डिरेक्टर की सब की अलग-अलग सीटीं है अलग-अलग जगयों के वो लोग बैठे हैं जो डोनेशन कोलेक्ट करके पब्लिक सेवा कर रहे हैं जैसे लड़कों की साधिया करनी है कोई भी काम कर रही है वो हम बाद में बखान करेंगे जैसे विरेंदर मेरा और कपीटा मैडम-दोनों बैठते हैं सफिद्धो और असंद में को मैं राजवन बराच में बैठता हूं और सुमित्र मैडम नरवाना है टोटल नरवाना से वह कहां तक गई हुई है जहां तक भी गई आ वह तोतल सारे का सारा अब तक का सरे उनको ही जाता है उन्होंने किया काम किया अगर वो audit देती है अपना balance sheet अपना चिठा अगर हमें सोपती है यानि government के आड़े आ जाता है वही हमने इतना donation collect किया तो और इतने लोगों के हमने help की है इतने लोगों के हमने मदद किया है तो संस्ता उसको पूरे को cover करेगी और जो लोग बच जाते हैं जो अभी पीडित लोग हैं बही मारा यू रह रहा था मारा वो रह रहा था इतना हमें मिलना था वो सब संस्ता के मादम से उनको मिल जाएगा अगर मैडम एक बार अपनी audit balance sheet दे देती है और ITR भी बरवा देती है वही उसकी संस्ता में अगर मालों उसकी ब्रांच में संस्ता में दो यह सबीका करना है कि 7 क्रोड रुपे डोने सना है उनके पास 31 मारच 2021 22 से लेकर अब एक अपरेल तक का जो ब्यवरा है उसका वो भी नहीं दिया और उसके बाद अपरेल से जो नया session सुरू हुआ 23 से 24 का उसका भी अब तक हमा इन लोगों से एक भी बात नहीं कह सकता कि भी मतलब मैं कवर करूंगा मैं तब कवर करूंगा जब सुमित्रा मैडम अपना हिसाब करें इन सब को साथ बिटा के बताए कि भी इतना आया था दोको यहां पर बोल दिया भी 10 लाग रुपे आ था 10 लाग की हम तो मान लेंगे अब उनी लोगों का एड़ करेंगे जो लोगों का उनमें नाम होगा अब फोर एकजेंपल कुछ महिला है जैसे मन्जु जी है इन्होंने काम कर दिया 25 लाग का वहां पर अगर हमारे पास बेवरा इनका 5 लाग का है तो हम तो 5 लाग कोई मान नहीं बैप 5 लाग इन्होंने या डोनेशन को लेक किया तो वापसी में जो लोगों की इन्होंने हल्प करवाई है जैसे किसी को सैकल दिलवाई है या सिलाई मशीन में हल्प करवाई है या किसी का भात या P Central Ben White को पता है या पिर सुमित्रा मैढम को पता है वो उसकी बैलनस सीट बनावा के हमें दे तब हों को पूरे के पूरे जितना भी बढ़ा भड़क हैं लोगा जो भी प्रोबलम मैं ईसको saar मैं कवर कर सो हुउ अब मैडम जब तक सामनें आकर इन लोगों से नहीं मिलती या मुझसे बात नहीं होती मैडम की तब मैं इसके बारे में कुछ ही नहीं कह पाँगों अगर नहीं सर मैंने अब तक का मैंने कोई इसाब की बात करते हैं 22-23 के सेसन का मैंने कोई इसाब नहीं करना और 23-24 का मैंने कोई इसाब नहीं बरना अगर 21-22 का कुछ किसी का पेंडिंग है तो वो मैं कर सकता हूँ अगर 21-22 के सतर में कोई भी पीडित वेक्तियां बैटा है कि 21-22 में हमने कोई सुविदा लगाई थी वो हमें मिली नहीं तो उसके लिए सर मैं मैं उद किसी विदा दे सकता हूँ लेकिन 22-23 के सेसन में हमारे पास कोई बेवरा नहीं आया है और ना 23-24 के सेसन का अब तक कोई बेवरा हमारे पास है अब तक भी लीगली में मैडम सुमित्रा जी डिरेक्टर है जैसे कि आप नेक्स टाइम मैंने कल ले अपर सो एक वीडियो देखी ति उसमें बोर रहे थे कि मैं एडवाईजर हूँ आज सुबह देखी दिमें एक वीडियो फेस्बुक पे वो कह रहे थे कि मैं एक डिरेक्टर नहीं आप Google, Google तो हमने नहीं बनाया, जैसे वेबसाइट है मेरी, वो तो मैंने बना रखी है, जैसे for example हमारी वेबसाइट है plus QVSI limited, वो मैंने बनवाई है, मेरी पूरी decoration उसमें होती है बही मेरा जो कुछ भी है, मैं अपने तरीके से उसको decorate करवा सकता हूँ उसको मैं legally भी नहीं मानता, बही legally है, वो तो हमारे अपनी पैचान के लिए वेबसाइट बनाते हैं लेकिन director जो है, government से authorized होती है, उन पर उनकी वीडियो भी बनती है तो आप government की site पर जाएए, Google पर जाएए, प्लस की welfare इंडिया फाउंडेशन को डालिए वहाँ पर जितने भी directors होंगे, वो सब निकल के सामने आजेंगे कौन कब अपोइंट वहा, वो भी detail उसके अंदर डेली हुए है आज तक का जितनी report है, हमारी audit भी online है, balance sheet भी online मिलेगी, ITR भी online मिलेगी अब तीसरी session चल रहा, तीसरे session का हमारा audit भी हो चुका है, balance sheet भी हो चुके है तो सुनित्रा ने वीडियो के मातिल से ये भी कहा था कि मैं तो एक MD नहीं हूँ, तो आप लोग यह उठाएंगे कि हम, एक बार आप सामने लेके आए, document दे रहा हूं, आपको एक बार उठा लो नहीं, document दे रहा हूं आपको, जो सच है, वो सच बताने के लिए, सर मैं आज आप लोगों के बीच में आये हूं, बहुत सारी बाते हो रही हैं, सुनील ने वो खा लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, लेकिन ये बाते तब तक है सर, जब तक आप लोग मुझे से बात कर रहे हूं, मैं सही हूं, आप दूसरे की सुनों के तो वो सही है, जब तक आमने सा आप पैमेरे को अगे लेका यह सर जैसे इसमें पांच डिरेक्टर की डिटेल हैं पांचों डिरेक्टर यहां पर सीनेचर करते हैं और तब जाके मतलब इसके अंदर आती है कि यहां पर भी देखिए यह मतलब इसमें मैं मुंबई गया था मैं डोनेशन के लिए कंपनी में यह पांचों डिरेक्टर के दुबारा मुझे अथ्राइज किया गया था कि भी आप डोनेशन को लेक्ट के लिए बाहर जा सकते हैं यह कुछ हमारे पास पेंडिंग पड़ी है रसी बही जैसे बाहर गए हुआ है कोई कंपनी एक रिजेक्ट कर देती है एक्स्ट्रा है उनमें भी सर पांचों डिरेक्टर की डिटेल है इसके अंदर भी अब तक का ब्यवरा ही है और अब इसमें सर छे डिरेक्टर हो गए हैं संस्का में पहले में सिंगल ऑथ्राइज़ सा अब दो ऑथ्राइज़ है बैंक में भी दो बंदों के सिगनेचर होते हैं तब जाके किसी भी दान को पबलिक सेवा में लगा जा सकता है बाई चेक के मा जब उसके सिगनेचर हो जाएंगे तब वो कर लिए रहूंगे अन्या था वो जीरो है यहां पर देखिए सर आप एक बात सोचिए सर आप लोग मिनिमम मिनिमम टैंथ प्लस टू से अब होई होंगे कुछ लोग पोस्ट ग्रेजविट पी होते हैं अगर हम किसी को कुछ दे अगर बैंक में जाते हों बैंक में उप्सन होता है आप रसीद बरते हों रसीद का एक टुकड़ा आपको मिलता है ठीक ऐसे ही हमारे यहां भी रसीद का एक टुकड़ा जो भी बंदा ओफिस में पैसा जमा कराता उसको मिलता है अगर मैडम ने हमारे पास संस्था में पैस पहले ये राजोंद में काम करते थे मेरे पास जैसे ही मैडम ने फ्रेंचाइजी लॉंच करवाई उसके बाद अभी सेख जी को वहाँ पर रैफर कर दिया गया था भी आप अब नर्वाना आपका नजदीक है आप नर्वाना में जाके बात कर सकते हैं अब ये बताए अभी स इनुके दुआरा पैसा कभी जमा खरवाया गया था महाँ कर दमद focusing to make sure क encant मिरा जो कान चांट कर फिस इंके पास उनकरवाना मेरा हम इसना का उसरी हो यह हैं प्रसा चाल क्छाए तो को थि नी तो pillar के सारा कर पो लिप अच्छाण यहां तरह, घpower से वहीं तो तो प्राइब जो कितनी जिसर काम भी बहुत जारा दा उस तक तो बड़ना है और तरही हो ज़िए जाहां तक हमारे पास से कोपी जाने करें मिशन होता है वो बताता हूं आपको जैसे ये कोपी हैं नरवाना प्राइब आप लोग पूरा फोक्स कीजिए और प्लस्क्यू को सर मतलब एक वो बना दिया इसू बना के मतलब उकिया जा रहा है यह है सर ओरिजिनल पास देखो न सर है के नहीं है एक बार मैच तो कर लो अगर आपको लग रहा है कि भी हाँ है तो आप देखिए यह ओरिजिनल है जिन लोगों के पास यह क्या हुआ जिसे मतलब ओथराइजट है वहां पर एक ही हमारी प्रेस है प्लस्क्यू वैलफिर इंडिया फाउंडेसन के एक ही प्रेस है जहांसे डोनेशन सलिप या दान की कोई भी रसीद है या यह पास्बुक है डोनेशन पास्बुक जिसके माच 2018 में सरसंस्ता लोन्च हुई क्या कोई भी फ्रोड काम चार साल लगातार चल सकता है आप लोग बोली अगर मतलब अगर मानते हैं आप लोग भी हाँ चल सकता है तो मैं से विकार करता हूं कि हम लोग फ्रोड है पलस्क्यू वैलफिर इंडिया पांडेसन में एक ही काम गलत हुआ है वो है लोगों तक रोजगार पहुचाना बाकि सुविधाएं तो सब को time to time मिल रही थी जो रोजगार जब से launch किया मैंने 14 अपरेल 2022 में मैंने संस्ता में ये चाहा था कि जो महिलाएं जिनके पास रोजगार नहीं है वो महिलाएं घर बैठके आराम से काम कर सकें स तो भी उनको 7000 रुपे महिना salary मिलेगी मैंने ये काम चलाया 6 महिने यानि 14 अपरेल 2022 में मैंने काम launch किया और 22 अक्तुबर 2022 में मैंने इसको बंद करना पड़ा क्योंकि जितना हम लोग चाहते थे लोगों से corporate लोगों के दुवारा donation जितना हम लोग चाहते थे उतना संस्ता को नहीं मिला संस्ता उसमें बहुत बहुत ज़्याधा loss में चली एक बार मैंने दिपावली के उपलक्स में सभी advisor को चाहे वो नरوانा branch का है, चाहे वो सफीदों का है, चाहे वो असंद का है, चाहे वो बभань का है चाहिए वो गीड ब्रांच का है यानि हमारी जितनी भी टोटल ब्रांच इसी मैंने सब को एक एक जगए पर इकत्रित किया क्योंकि मैं सर बहुत जादा टूट चुका था मार्केट से लोगों से पैसे उठा गर कभी किसी से दो लाक उठा रहा हूं कभी किसी को तीन लाक क्य तब मैंने मिनिमम मिनिमम 84 लाक रुप्या मैंने मार्किट से उधार उठाया मैंने लोगों को बताने के लिए डवाइजर को बताने के लिए मैंने नहीं की अकफरित किया जैदी आप लोग यह सोचते rein कि सुनील कुमार किसी टाटा बाटा का बेटा है जो मतलब बाहर से पैसा आएगा और वही पबलिक में बाट देगा ये गलत है मैंने यही बात बोली थे उनको लेकिन सभी एडवाइजर इने गुटबंदी की पहले भी सहस्ता चलार की थे किसने एडवाइजर्स ने डोनेशन कोलेक्टर तो यही थे डोनेशन जितना भी ले सब कुछ फंड था डोनेशन का पबलिक फंड था और सबको सुविदाएं भी मिल रही इसके बारे में सुवित्रा मैडम बताएगी कि भी नर्वाना में 22 से 23 में उसने कितना डोनेशन कोलेक्ट किया और कितने लोगों तक उसकी सुविदा गई है और कितने लोगों की